Now Students इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन आपका आया है सीबीएसई 2011 में, है ना। Mode of the following data, ये मोड यहाँ पर आपको निकालना है इसका, ठीक है। तो बस ये क्वेश्चन मैं इसलिए करा रहा हूँ because यहाँ ऐसा लिखा Below 10 Below 20, तो बिलो का मतलब कौन सी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी दी हुई है, लेस देन टाइप। कौन सी? लेस देन टाइप। ये जो Number of Students दिए हुए हैं ये सी एफ है, क्या है ये? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, वो भी कौन सी वाली? लेस देन टाइप। अब आपको याद है लेस देन टाइप में ये जो नंबर लिखे रहते हैं 10 20 30, ये क्या होता है? अपर लिमिट होती है क्लास इंटरवल की। तो देखो यहाँ पर, हाँ, तो यहाँ पर हम एक इंटरवल बनाएँगे, समझो जरा, फटाफट मैं आपको दिखा देता हूँ, टेंशन है नहीं कोई। देखो यहाँ पे इस तरीके से, ओके, तो और यहाँ पे समझो, यहाँ पर क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, मैं कलर चेंज कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, यहाँ पे लाइन भी ड्रॉ कर देते हैं फटाफट, ये इस तरीके से, ठीक। ऐसी टेबल आप बनाओगे, ब्लू कलर से जो मैं लिखूंगा वो क्वेश्चन है और सॉल्यूशन तो आपके सामने है ही है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पर हमको, हमको यहाँ पर पहले लिखना है क्या, ये हमको दिया हुआ है क्या, मार्क्स, ठीक है। और मार्क्स क्या लिखा उसने, Below 10, सही है। फिर उसने क्या लिखा, Below 20, फिर उसने क्या लिखा, Below 30, फिर उसने क्या लिखा, बिलो, बिलो का मतलब लेस देन, याद है 40, और फिर फाइनली मेरे ख्याल से क्या है, Below 50, सही है ना, ओके, Below 50, ये लीजिए। तो ये सब अपर लिमिट हो जाएंगी, 10 20 30 ये अपर लिमिट हो जाएंगी। तो अपर लिमिट क्या हो गई, 10 20 30 40 50। अब लोअर लिमिट के लिए अब आप चेक कर लो, दो, दो नंबर्स में, दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स में कितना गैप आ रहा है, 10 का, भाई 20 माइनस 10, ऐसे समझो ना, 10 का, इसलिए आपका क्लास साइज 10 का होना चाहिए। अब आप समझदार हो, क्लास इंटरवल बना लोगे, यानी कि बनना चाहिए 0 से 10, फिर 10 से 20, 20 से 30, करेक्ट। और यहाँ पर अगर आप ध्यान से चेक करोगे तो ये दिया हुआ है इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ओके, ये सब क्या है, इसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है। 8, नेक्स्ट क्या है 20, नेक्स्ट क्या दिया था 45, नेक्स्ट क्या दिया था 58, और नेक्स्ट क्या दिया था आपको 70। अब याद है ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है जो क्वेश्चन में दी हुई ये सब, ठीक है ना। फिर ये क्लास इंटरवल आपको बनाना है और फ्रीक्वेंसी वाला कॉलम आपको बनाना है। ये बनाना मैंने सिखाया था लेस देन टाइप में, कैसे बनाते हैं, फर्स्ट वाले को ऐसे ही कॉपी करेंगे, फिर 20 माइनस एट ट्वेल्व, फिर 45 माइनस 20 25, फिर 58 माइनस 45 13, और फिर 70 माइनस 58 कितना आ जाएगा आपका, 70 माइनस 58 कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा, सही है। और इन सभी फ्रीक्वेंसीज का ऐड करोगे तो समेशन एफ आ जाएगा यहाँ पर। अब आपको क्या निकालना था, चेक कर लीजिए, मोड निकालना था, सही है ना, ये आ गया ना। 8 को ऐसे ही कॉपी किया, दिस माइनस दिस यहाँ लिखा, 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 ठीक। उसके बाद मोड का फॉर्मूला याद कराया मैंने, L plus in the bracket F one minus F naught upon two F one minus F minus two F one minus F naught F minus F two into H. H क्या होता है, क्लास साइज, किसका, मॉडल क्लास का। मॉडल क्लास कैसे पहचानते हैं, याद है, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे, मॉडल शब्द कहाँ से है, मोड से, जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होगी। कौन सी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है जाके चेक करो, ये देखो ये फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, ठीक है ना। तो ये फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है तो इसकी करस्पॉन्डिंग जो क्लास होगी आपकी ये इस तरीके से, यहाँ पे आ जाइए, तो इसकी जो करस्पॉन्डिंग क्लास है ये वाली आपकी कौन सी, ये लीजिए ट्वेंटी टू थर्टी वाली क्लास क्या होगी आपकी? मॉडल क्लास एल का value lower limit of the modal class L का वैल्यू रखा ट्वेंटी एफ़ वन क्या होता है? एफ़ वन होता है मॉडल क्लास की फ्रिक्वेंसी तो एफ़ वन कितना हो जाएगा? चेक कर लीजिए। ये रही आपकी मॉडल क्लास मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी कितनी है आपकी? 25 तो एफ़ वन का वैल्यू कितना रखोगे? 25 F two F two क्या होता है? मॉडल क्लास की सक्सीडिंग क्लास की फ्रीक्वेंसी यानी कि एफ़ टू कितना रखोगे? 13 सही है? और एफ़ नॉट एफ़ नॉट क्या होता है? मॉडल क्लास की प्रीसीडिंग क्लास की फ्रीक्वेंसी ये लीजिए। और एच क्या होता है? Class size upper limit minus lower limit thirty minus twenty H कितना आ जाएगा? टेन आ जाएगा, ठीक है ना? फॉर्मूले में फिट करोगे मोड निकाल लेना आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू तो ये बस मैंने जस्ट डिस्कस कर लिया because below ten below twenty ऐसे करके दिया हुआ था ओके कर लीजिए।